नमस्कार शिक्षार्थियों, पिछली इकाई में आपने अडॉप्शन यानी अभिग्रहण को समझा और आज हम चर्चा करेंगे कार्यक्रम नियोजन पर, जो किसी भी प्रसार कार्यक्रम का महत्वपूर्ण भाग है, जिसमें आप जानेंगे कार्यक्रम नियोजन को, कार्यक्रम नियोजन के सिद्धांत और कार्यक्रम नियोजन के विभिन्न चरणों को, और साथ ही आप जानेंगे स्वॉट एनालिसिस और इसकी सीमाओं को। तो शुरुआत करते हैं। प्रसार शिक्षा एक ऐसी शिक्षण व्यवस्था है जो लोगों के स्वयं के प्रयास के माध्यम से बेहतर जीवन जीने में मदद करता है, परंतु यह तभी संभव है जब कार्य को नियोजित ढंग से किया जाए। प्रसार कार्य के अंतर्गत कार्यक्रम नियोजन का विशेष महत्व है, इसलिए प्रसार कार्यकर्ता व ग्रामोत्थान में लगे हुए व्यक्तियों, चाहे वह किसी भी स्तर पर कार्य कर रहा हो, कार्यक्रम नियोजन का पूर्ण ज्ञान आवश्यक है। कार्यक्रम नियोजन एक अथक प्रयास है जो ग्रामीणों को आवश्यकताओं, रुचियों व इच्छाओं को ध्यान में रखकर किया जाता है, ताकि वे जिस स्थिति में रह रहे हैं उससे भी बेहतर स्थिति में रहें तथा अपने जीवन स्तर व रहन सहन के स्तर को ऊँचा उठाएँ। कार्यक्रम नियोजन के लक्ष्यों और उद्देश्यों को विकसित करने या संगठनात्मक रणनीति को लागू करने से पहले स्वॉट एनालिसिस यानी स्वॉट विश्लेषण का उपयोग प्रारंभिक संसाधन के रूप में किया जाता है। तो कार्यक्रम के सफल होने की संभावनाएँ काफ़ी बढ़ जाती हैं और साथ ही समुदाय के लोगों में उस कार्यक्रम के प्रति रुचि भी बढ़ जाती है। तो आइए जानते हैं कि कार्यक्रम नियोजन क्या होता है यानी प्रोग्राम प्लानिंग। गांवों का विकास होने पर ही राष्ट्र का विकास संभव है और गाँव का विकास तभी संभव है जब गाँव में रहने वाले व्यक्ति का भी विकास हो। इसलिए ग्रामोत्थान में लगे हुए व्यक्तियों, चाहे वह किसी भी स्तर पर कार्य कर रहा हो, कार्यक्रम नियोजन का पूर्ण ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। कार्यक्रम नियोजन दो शब्दों से मिलकर बना है, जिसमें कार्यक्रम शब्द के अंतर्गत आता है कि कार्यक्रम शब्द विभिन्न प्रकार की गतिविधियों का सूचक है तथा नियोजन के अंतर्गत कार्यक्रम में क्या किया जाना है, कैसे किया जाना है, क्यों किया जाना है, इसका स्पष्ट उल्लेख होता है, ताकि जिन लोगों के लिए यह काम किया जा रहा है उसे स्पष्ट रूप से समझा जा सके और उस कार्यक्रम में सहभागी होकर लाभान्वित हो सके। इस आधार पर यह कहा जा सकता है कि वर्तमान स्थिति का ज्ञान, उसका विश्लेषण करना, वैज्ञानिक आधार पर उसका उपचार करना तथा वह कार्य कैसे, कब, कहाँ, किसके द्वारा करना है आदि समस्त क्रियाओं को कार्यक्रम नियोजन कहते हैं। गाँव वालों की मौजूदा स्थिति का अध्ययन करके उनका विश्लेषण करना, उनकी आवश्यकताओं और समस्याओं के आधार पर व्यक्तियों या उनके नेताओं के पारस्परिक वार्तालाप द्वारा निर्धारित उद्देश्यों, प्रस्तावित सुझावों तथा कार्य करने की विस्तृत योजना की रूपरेखा को ही कार्यक्रम नियोजन कहते हैं।
तो अब जानते हैं कार्यक्रम नियोजन के क्या उद्देश्य हैं। प्रसार कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन लाना है। यह परिवर्तन वास्तव में उसके ज्ञान, मनोवृत्ति, सोच तथा कार्यक्षमता में परिवर्तन लाने से है। कैल्से व हर्ने ने अपनी बुक कॉपरेशन एक्सटेंशन वर्कर में कैल्से व हर्ने ने अपनी पुस्तक कोऑपरेटिव एक्सटेंशन वर्क में प्रसार कार्यक्रम नियोजन के कुछ उद्देश्य व्यक्त किए हैं। जैसे सबसे पहला है, क्या करना है और क्यों करना है, इस पर उचित निर्णय लेना। दूसरा, कार्यों का लिखित विवरण तैयार करना ताकि जनसाधारण को सूचित किया जा सके। तीसरा है, मूल्यांकन एवं कार्यक्रम की निश्चितता हेतु लक्ष्य को निर्धारित करना। चौथा है, अनुभूत तथा विस्मृत आवश्यकताओं का चयन करने के पश्चात साधनों को दुरुपयोग से बचाना। अगला है, समस्याओं को उनकी आवश्यकताओं तथा स्थायित्व के आधार पर चुनने के लिए आवश्यक रूपरेखा बनाना। इसके बाद आता है नेतृत्व का विकास करना, साथ ही समय तथा धन के अपव्यय को रोकना तथा सामान्य कुशलता बढ़ाना। इसके अलावा परिवर्तन प्रक्रिया को सतत बनाए रखना, सुनियोजित कार्यक्रम द्वारा निश्चित समय में लक्ष्य प्राप्त करना और विभिन्न लोगों को ग्रामीण विकास कार्यक्रम में भाग लेने के लिए प्रयास करना। कार्यक्रम नियोजन करते समय आवश्यकताओं का अध्ययन करना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। सफल कार्यक्रम नियोजन तभी संभव है जब ग्रामीण आवश्यकताओं का ठीक ज्ञान हो। कार्यक्रम नियोजन विकास की एक प्रक्रिया है जिसमें हम क्षेत्रीय आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। ये आवश्यकताएँ विभिन्न क्षेत्रों में भिन्न भिन्न होती है और नियोजन के लिए केवल इनका अध्ययन बल्कि उनकी पूर्ति की प्राथमिकताओं के लिए भी अध्ययन करना पड़ता है। अब जानते हैं कि आवश्यकता क्या है। कार्यक्रम नियोजन के संदर्भ में आवश्यकता का अर्थ व्यक्ति की वह इच्छा है जिसकी पूर्ति हेतु व्यक्ति समर्थ व तत्पर हो और उसकी पूर्ति होने पर ही संतोष प्राप्त होता है। क्या है तथा क्या होना चाहिए के मध्य के अंतर को ही आवश्यकता कहा जाता है। दूसरे शब्दों में वर्तमान एवं भविष्य के लक्ष्य के अंतर को आवश्यकता कहते हैं। अब जानते हैं कि आवश्यकता के प्रकार क्या होते हैं। तो सबसे पहला है मनोवैज्ञानिक आधार के अनुसार ये होते हैं अनुभूत आवश्यकताएँ तथा आवश्यक आवश्यकताएँ, जिन्हें हम कहते हैं फेल्ट नीड्स। ये ये वे आवश्यकताएँ होती हैं जिन्हें व्यक्ति स्वयं प्राथमिकता के रूप में अनुभव करे तथा उनको पूरा करने के लिए तत्पर हो। दूसरा है अअनुभूत या अनावश्यक आवश्यकताएँ, जिसे जिन्हें हम कहते हैं अनफेल्ट नीड्स। ये वे आवश्यकताएँ हैं जिन्हें व्यक्ति अपने संकुचित ज्ञान के कारण अनुभव नहीं करता, परंतु एक स्वस्थ जीवन के लिए आवश्यक होती है। या हम ये कह सकते हैं कि मनुष्य की कुछ आवश्यकताएँ सुषुप्त अवस्था में रहती हैं और इनकी पूर्ति कुछ समय बाद भी हो सकती है। और सामान्य वर्गीकरण के अनुसार ये तीन प्रकार की होती है। सबसे पहली है भौतिक आवश्यकताएँ। ये वे आवश्यकताएँ हैं जिनकी पूर्ति से मनुष्य शारीरिक व मानसिक रूप से सुखी रहता है, जैसे भोजन, वस्त्र और मकान। दूसरा है सामाजिक आवश्यकताएँ। ये वे आवश्यकताएँ होती है जो समाज में मानव स्तर यानी उसका स्टेटस, लगाव यानी अट्रैक्शन तथा हम की भावना जिसे हम कहते हैं we feeling, उसकी पूर्ति करती है, जैसे हमारी सामाजिक प्रतिष्ठा, सम्मान, प्रेम आदि। अगला है दार्शनिक आवश्यकताएँ। ये वे आवश्यकताएँ होती हैं जो मनुष्य की आदर्शवादी भावनाओं की पूर्ति करती हैं। आवश्यकता को जानने की कुछ विधियाँ होती हैं जिनसे किसी व्यक्ति या समुदाय की आवश्यकताओं को जाना जाता है, जैसे सामाजिक सर्वेक्षण द्वारा, सामूहिक वार्तालाप द्वारा, निरीक्षण विधि द्वारा, स्थानीय समस्या और संगठनों द्वारा, मनोवैज्ञानिक विधियों का प्रयोग करके, व्यक्तिगत संपर्क द्वारा, स्थानीय नेताओं से संपर्क द्वारा, कार्य के मूल्यांकन द्वारा, समाज सुधारकों तथा साहित्य प्रपत्र की सहायता से भी हम आवश्यकता को जान सकते हैं। अब ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आवश्यकताओं को जानने के क्या लाभ हैं। तो पहला लाभ है कि कार्यक्रम नियोजन द्वारा व्यक्तियों एवं समुदाय को अपनी समस्याओं के स्वयं हल ढूंढ निकालने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। इसके अलावा स्थानीय नेतृत्व को प्रोत्साहन भी मिलता है। स्थानीय जीवन तथा कार्यों की एक विधि प्रस्तुत करता है। उपलब्ध साधनों का समुचित उपयोग संभव हो जाता है। इसके साथ ही समय, धन एवं शक्ति का दुरुपयोग होने से भी बचता है, जिससे कि कार्य क्षमता में वृद्धि होती है। इसके अलावा स्थानीय व्यक्तियों में आत्मविश्वास की भावना भी बढ़ती है। प्रसार कार्यक्रमों में व्यक्तियों का सक्रिय सहयोग मिलता है। भविष्य में अन्य योजनाओं को तैयार करने और कार्यान्वयन हेतु आधार भी प्रदान करता है। इसके अलावा प्रसार कार्य हमारा श्रद्धा, इसके अलावा प्रसार कार्य श्रृंखलाबद्ध चलता है, अनिश्चितता का निवारण होता है और स्थानीय ग्रामीण संस्थाओं और संगठनों को सक्रियता देता है। कार्यक्रम नियोजन के कुछ सिद्धांत हैं। कार्यक्रम नियोजन करते समय सिद्धांतों का प्रतिपादन करना आवश्यक हो जाता है, क्योंकि सिद्धांत ही नीतियों को स्पष्ट करते हैं और कार्य संपादन को परिनियोजित करते हैं। इन्हीं सिद्धांतों के आधार पर प्रभावशाली एवं सक्षम प्रसार कार्यक्रमों का निर्माण किया जाता है, जिससे कि इनके द्वारा ग्रामीण समाज का सर्वांगीण विकास किया जा सके। प्रसार कार्यक्रम नियोजन के प्रमुख सिद्धांत हैं, जैसे सबसे पहला है कार्यक्रम का चयन अनुभूत आवश्यकताओं एवं रुचियों पर आधारित होना चाहिए।
कार्यक्रम बनाते समय लोगों की अनुभूत आवश्यकताओं, वातावरण तथा अभिरुचियों को ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। यह निश्चित नहीं कि समाज के सभी समस्याओं का समाधान एक ही बार कर दिया जाएगा, इसलिए आवश्यक आवश्यकताओं को प्राथमिकता के आधार पर हल करने की योजना बनानी चाहिए, जिससे कि अधिकतम व्यक्तियों की आवश्यकताएँ पूर्ण होंगी और वह कार्यक्रम सफल बनाने में रुचि भी लेंगे। दूसरा है, प्रसार कार्यक्रम नियोजन वास्तविक तथ्यों पर आधारित होना चाहिए। किसी भी कार्यक्रम का नियोजन तभी प्रभावशाली सिद्ध होगा जब वहाँ की स्थिति के वास्तविक तथ्यों के विश्लेषण पर आधारित होगा। कार्यक्रम के नियोजन से पूर्व उस क्षेत्र की स्थिति जैसे कि भूमि, सामाजिक रीति रिवाज, स्थानीय संगठन एवं ग्रामीण व सामाजिक संस्थाएँ इत्यादि की जानकारी लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। फिर है प्रसार कार्यक्रम ग्रामीण व्यक्तियों के अनुकूल होना चाहिए। कार्यक्रम नियोजन करते समय हमें यह स्मरण रहना चाहिए कि जिन व्यक्तियों के लिए कार्यक्रम बनाया जा रहा है उनकी शैक्षणिक योग्यता, तकनीकी ज्ञान, उनके रीति रिवाज, कार्यकुशलता, उनके कार्य करने की मनोवृत्ति कैसी है। कार्यक्रम बनाते समय उपलब्ध साधनों के उपयोग का समुचित ध्यान रखना चाहिए ताकि कार्यक्रम में निहित उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सके। इसके अतिरिक्त समस्याओं के समाधान उपलब्ध नवीनतम तकनीक के आधार पर ही करना चाहिए। चौथा सिद्धांत है कि कार्यक्रम के उद्देश्य स्पष्ट तथा महत्वपूर्ण होने चाहिए। कार्यक्रम नियोजन किस लिए, क्यों, कब, कहाँ और कैसे किया जाना है, यह स्पष्ट होना चाहिए। जब तक उद्देश्य स्पष्ट नहीं होगा तब तक लोगों को न तो कार्यक्रम की जानकारी हो पाएगी और ना ही उन्हें उसका लाभ मिल पाएगा। इसलिए ये उद्देश्य तथा निर्देश स्पष्ट होने चाहिए जिससे कि वहाँ के व्यक्ति उनको देखकर कार्यक्रमों में रुचि ले और उसे सफल बनाने में अपना पूरा सहयोग प्रदान करे। तथा एक निश्चित समय के बाद उन कार्यक्रमों का मूल्यांकन भी होना चाहिए ताकि ज्ञात हो सके कि किस स्तर तक हमारे उद्देश्य की प्राप्ति हो चुकी है। पांचवा सिद्धांत है कार्यक्रम व्यवहारिक व शैक्षिक होना चाहिए। कार्यक्रम जितना अधिक व्यवहारिक व शिक्षात्मक होगा उसकी सफलता उतनी ही अधिक होगी। कार्यक्रम नियोजन करते समय इनकी व्यवहारिकता के पक्ष पर अमल करना चाहिए जिससे कि स्थानीय स्तर पर व्यक्तियों के ज्ञान, कार्यकुशलता एवं मनोवृत्ति में वांछित परिवर्तन लाया जा सके। छठा सिद्धांत है कार्यक्रम नियोजन एक शैक्षिक प्रक्रिया है। कार्यक्रम नियोजन एक शैक्षिक प्रक्रिया है क्योंकि जो प्रसार कार्यक्रमों में निरंतर भाग लेने से ग्रामीण जनता में वर्तमान स्थिति का अध्ययन करने, तथ्यों के विश्लेषण करने, समस्या का चयन करने, कार्यक्रम को कार्यान्वित करने तथा मूल्यांकन करने की योग्यता विकसित हो जाती है। इससे उनके व्यवहार में एक परिवर्तन होता है।
सातवां है प्रसार कार्यक्रमों का संचालन कुशल निरीक्षण में प्रशिक्षित कार्यकर्ताओं द्वारा ही होना चाहिए। किसी भी कार्यक्रम की सफलता जनता के सहयोग पर निर्भर करती है और जनता के सहयोग तभी प्राप्त हो सकता है जब उन्हें अपने प्रसार कार्यकर्ता के ज्ञान पर विश्वास हो और समय समय पर वह लोगों की कठिनाइयों को सही हल बताता हो। यह तभी संभव है जब प्रसार कार्यकर्ता को नवीन शोध और ज्ञान की सही जानकारी हो। इसके अतिरिक्त एक सफल कार्यक्रम के निर्माण एवं संचालन के लिए प्रसार कार्यकर्ता को तकनीक ज्ञान के साथ साथ ग्रामीण समाजशास्त्र, ग्रामीण मनोविज्ञान तथा प्रसार की विभिन्न शैक्षिक गतिविधियों का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए। इसके लिए बहुत आवश्यक है कि उसे समय समय पर प्रशिक्षण की सुविधा प्राप्त हो और उपयोगी प्रसार साहित्य उपलब्ध होता रहे। आठवां सिद्धांत है नियोजित कार्यक्रम व्यापक होना चाहिए। कार्यक्रम इतना व्यापक होना चाहिए कि समाज के प्रत्येक स्तर के व्यक्ति को उससे लाभ हो तथा कार्यक्रम प्रत्येक समूह के व्यक्तियों के हितों को ध्यान में रखकर बनाना चाहिए। कार्यक्रम नियोजन का नवा सिद्धांत है कि कार्यक्रम में लचीलापन होना चाहिए। कार्यक्रम नियोजन करते समय लचीलापन के सिद्धांत को भी ध्यान में रखना चाहिए। कार्यक्रम दृढ़ तथा कठोर होने के साथ साथ लचीले भी होने चाहिए ताकि उनके कार्यक्रमों को स्थानीय आवश्यकता के अनुरूप परिवर्तित किया जा सके। दसवां सिद्धांत है नेतृत्व का विकास होना चाहिए। कार्यक्रम की सफलता उपलब्ध तकनीकी ज्ञान के साथ साथ स्थानीय लोगों की सहभागिता पर भी निर्भर करती है। कोई भी कार्यक्रम चाहे कितना भी अच्छा, लाभदायी तथा उपयोगी क्यों न हो, जब तक कि स्थानीय नेताओं की भागीदारी नहीं होगी तब तक सफल नहीं हो सकता है। तो जनता का सहयोग प्राप्त करने के लिए वहाँ के स्थानीय नेता का सदुपयोग आवश्यक है, अर्थात समाज के विकास के लिए सक्षम नेतृत्व आवश्यक है। इसलिए कार्यक्रम में नेता के विकास का कार्यक्रम भी समावेशित करना चाहिए। कार्यक्रम नियोजन के कुछ चरण होते हैं। किसी भी प्रसार कार्य को सफलतापूर्वक चलने के लिए कार्यक्रम नियोजन की बहुत आवश्यकता होती है। कार्यक्रम चाहे बड़ा हो अथवा छोटा, व्यक्तिगत स्तर पर हो अथवा सामूहिक स्तर पर, उसकी योजना बनाए बिना लक्ष्य प्राप्त करना बहुत कठिन होता है। इसलिए कार्यक्रम का नियोजन करते समय कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना पड़ता है। कार्यक्रम नियोजन के कुछ चरण होते हैं, जैसे सबसे पहला है कि तथ्यों की जानकारी प्राप्त करना, जिसे हम कलेक्शन ऑफ फैक्ट्स कहते हैं। कार्यक्रम नियोजन का यह सबसे पहला चरण है, जिसे तथ्यों की जानकारी प्राप्त करना कहते हैं। तथ्यों की जानकारी गाँव में जाकर व्यक्तिगत रूप से सर्वेक्षण, वार्तालाप, अवलोकन, पत्र पत्रिकाओं, पंचायत समिति के रिकॉर्ड आदि विधियों द्वारा प्राप्त की जा सकती है। दूसरा चरण है स्थितियों का विश्लेषण, यानी एनालिसिस ऑफ सिचुएशन। उपलब्ध तथ्यों एवं सूचना के आधार पर स्थितियों का विश्लेषण करना कार्यक्रम नियोजन का दूसरा महत्वपूर्ण चरण है। कार्यक्रम नियोजन के क्रियान्वयन को अनेक कारक प्रभावित करते हैं, जैसे उपलब्ध संसाधन, स्थानीय परिस्थितियाँ, स्थानीय लोगों की आवश्यकताएँ, अभिरुचियाँ, मूल्य एवं संस्कृति इत्यादि। इन सभी कारकों का अध्ययन करने के बाद ही कार्यक्रम नियोजित करना चाहिए। स्थिति के विश्लेषण के लिए प्रसार कार्यकर्ताओं को विषय विशेषज्ञों, तकनीशियन, योजना समिति आदि के अनुभवी सदस्यों की सहायता भी लेनी पड़ सकती है। यदि उस क्षेत्र में अन्य कोई कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं तो उनके सफल या असफल होने के कारणों का भी अध्ययन करना चाहिए। उदाहरण के लिए हम ले सकते हैं कि यदि हम कृषि से संबंधित कोई कार्यक्रम शुरू करना चाह रहे हैं तो हमें विभिन्न आंकड़ों का संकलन करना होगा, जैसे प्राकृतिक वस्तुओं जैसे मौसम, भूमि, वर्षा, वनस्पति इत्यादि। मनुष्यों के प्रति जाति, लोगों का जीवन स्तर, जनसंख्या, निर्णय लेने वाले लोगों के कार्य करने की क्षमताएँ, सामाजिक संरचना, सामाजिक और सांस्कृतिक कारक, उद्योग धंधे, परिवार आदि से संबंधित सूचनाएँ भी हमने एकत्रित करनी होंगी। इसके साथ ही फ़सल प्रणाली, मुख्य एवं गौण व्यवसाय, कृषि के अंतर्गत क्षेत्रफल, उगाई जाने वाली फ़सलों की किस्में, कृषि विधियाँ, औसत उपज कितनी है, पशुधन कहाँ उपलब्ध है, कृषि यंत्र तथा उनकी उपलब्धता क्या है, सिंचाई के कौन कौन से साधन गाँव में उपलब्ध हैं, स्थानीय संस्थाएँ कौन सी है, संगठनों की जानकारी होनी बहुत आवश्यक है। इसके साथ ही यातायात, विपणन, ऋण की सुविधाएँ, मनोवृत्ति आदि से संबंधित आंकड़ों को भी इकट्ठा करना होगा। तीसरा चरण है समस्याओं तथा अनुभूत आवश्यकताओं को पहचानना, जिसे हम कहते हैं identification of problems and felt needs. स्थिति की समय जानकारी के पश्चात प्रसार कार्यकर्ता को स्थानीय क्षेत्र की आवश्यकताओं की प्राथमिकताओं का अध्ययन करना चाहिए और इन्हीं आवश्यकताओं के आधार पर ही कार्यक्रम नियोजन करना चाहिए। यदि कार्यक्रम स्थानीय क्षेत्र लोगों की समस्याओं और अनुभूत आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर कार्यक्रम नियोजित किया जाता है तो वहाँ के लोगों की कार्यक्रम में रुचि पैदा होती है और लोग बढ़ चढ़कर उस कार्यक्रम में हिस्सा लेते हैं। किसी भी समस्या का चयन करते समय कुछ बिंदुओं को ध्यान में रखना चाहिए, जैसे जो समस्या है वो सर्वव्यापी हो, समस्या के समाधान से एक बड़े समुदाय को लाभ पहुँचता हो, समस्या समाधान हेतु लोग तत्पर हो, साथ ही स्थानीय संसाधनों के सहयोग से कार्यक्रम चलाए जा सके, सरकारी तथा गैर सरकारी संस्थाओं द्वारा आर्थिक एवं तकनीकी सहायता मिल सके, विषय विशेषज्ञों तथा तकनीकी विषय विशेषज्ञों की सेवाएँ आसानी से प्राप्त हो सके और लोगों की अभिरुचियाँ समस्या को निपटाने में सक्षम हो। चौथा चरण है उद्देश्यों का निर्धारण, जिसे हम कहते हैं डिसाइड ऑन ऑब्जेक्टिव्स। कार्यक्रम नियोजन करते समय उद्देश्यों का निर्धारण करना बहुत आवश्यक है। यह निश्चित है कि एक बार में समस्त अनुभूत आवश्यकताओं को पूरा नहीं किया जा सकता, इसलिए अनुभूत आवश्यकताओं में से प्राथमिकता के आधार पर उन्हें पूरा करने के लिए योजना के उद्देश्य निर्धारित करने चाहिए।
कार्यक्रम नियोजन में उद्देश्यों को निर्धारित करते समय वहाँ के विकास खंड अधिकारियों से, स्थानीय नेता, प्रगतिशील कृषकों, जिला स्तर के विषय विशेषज्ञों, निकटतम कृषि विश्वविद्यालयों व शोध संस्थाओं के विशेषज्ञों से सहयोग लेना चाहिए। उद्देश्य निर्धारित करते समय दो बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला है उद्देश्य स्थानीय स्थिति को ध्यान में रखते हुए वहाँ की प्रमुख समस्याओं, लोगों की आवश्यकताओं और लोगों की रुचि को ध्यान में रखकर निर्धारित करना चाहिए। दूसरा है दीर्घकालीन व अल्पकालीन दोनों ही तरह के उद्देश्यों का निर्धारण करना चाहिए। पांचवा चरण है कार्यक्रम योजना तैयार करना, जिसे हम कहते हैं developing a plan of work. कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार करना कार्य योजना के विकास के अंतर्गत आता है। कार्यक्रम की प्राथमिकता के निर्धारण के बाद पूरा कार्यक्रम चलाए जाने की योजना बनानी चाहिए, जिससे कि निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सके। कार्य योजना में यह स्पष्ट हो कि कार्यक्रम को कब, कैसे, कहाँ, किस प्रकार, किन माध्यम से, किसके द्वारा और किन के लिए तैयार करना है। कार्यक्रम बनाते समय उपलब्ध संसाधनों को भी ध्यान में रखना चाहिए। इसके अलावा हमारे पास कई सारी बातों का विस्तृत विवरण होना चाहिए, इससे हमें कार्यक्रम के मूल्यांकन में सुविधा रहती है। छठा चरण है कार्यक्रम क्रियान्वयन यानी एग्जीक्यूशन ऑफ the plan. कार्यक्रम की सफलता के लिए यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उसे अच्छे ढंग से क्रियान्वित किया जाए। स्थानीय नेताओं, सहयोगी संस्थाओं, प्रसार कार्यकर्ताओं तथा स्थानीय लोगों को चाहिए कि वे सभी मिलकर जिम्मेदारी के साथ कार्य को सब संपादित करें, लोगों को कार्य करने के लिए प्रेरित करें, उनका उत्साहवर्धन करें। प्रसार कार्यकर्ताओं को कार्यक्रम के प्रत्येक चरण में सतर्क, सजग व सचेत रहने की आवश्यकता है ताकि निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति की जा सके। सातवां चरण है प्रगति का मूल्यांकन, जिसे हम कहते हैं इवैल्यूएशन ऑफ प्रोग्रेस। कार्यक्रम नियोजन में प्रगति का मूल्यांकन अति आवश्यक है। मूल्यांकन से यह पता चल जाता है कि कार्यक्रम के जो उद्देश्य थे वह पूरे हुए हैं या नहीं। कार्यक्रम की प्रगति का पूर्ण विवरण होना चाहिए। इससे भविष्य में कार्यक्रम नियोजन करते समय सुविधा रहती है। कार्यक्रम को क्षेत्र में प्रारंभ कर देना ही पर्याप्त नहीं होता, बल्कि उस कार्यक्रम को योजनाबद्ध तरीकों से पूरा करने के साथ ही उसका निरीक्षण, कार्यकर्ताओं का मार्गदर्शन तथा किन कमजोरी के कारण कार्यकर्ता उसे ठीक ढंग से नहीं कर पा रहे हैं उन्हें दूर करना, यह सब तभी संभव होगा जब इसका मूल्यांकन किया जाएगा। कार्यक्रम नियोजन के प्रत्येक चरण में मूल्यांकन करना चाहिए ताकि कार्यक्रम की सफलता असफलता का पता चल सके। यदि कार्यक्रम असफल हुआ है तो इसके क्या कारण रहे हैं, उन कारणों को दूर किया जा सकता है। यदि कार्यक्रम सफल रहा है तो उसकी सफलता में कौन-कौन से तत्व सहायक रहे हैं।
आठवां चरण है पुनर्विचार, जिसे हम कहते हैं रिकंसिडरेशन। कार्यक्रम नियोजन का एक अति महत्वपूर्ण चरण है पुनर्विचार। कार्यक्रम समाप्ति के पश्चात उसकी प्रगति की एक रिपोर्ट तैयार करनी चाहिए ताकि पता चल सके कि निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति हुई है या नहीं। रिपोर्ट में कार्यक्रम के सफल तथा असफल होने के कारणों का भी उल्लेख होना चाहिए। मूल्यांकन से प्राप्त परिणामों की रोशनी में सभी सूचनाओं, तथ्यों तथा परिणामों पर पुनर्विचार किया जा सकता है। मूल्यांकन से प्राप्त परिणामों को संबंधित लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया जा सकता है तथा पुनर्विचार द्वारा सुझाव प्राप्त किए जा सकते हैं, जिससे कि आगामी कार्यक्रम ठीक प्रकार से नियोजित होकर सफल हो सके। अब जानते हैं कि स्वॉट एनालिसिस क्या होता है। किसी भी काम को करने के पश्चात यदि वांछित सफलता नहीं मिलती तो हमारी मेहनत, संसाधन और हमारा समय बर्बाद हो जाता है। इसलिए किसी भी काम को करने से पहले ही हमें उसमें सफलता या विफलता की क्या संभावना है उसे जान लेना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त करने के लिए उस कार्य के बारे में हमारी जितनी अधिक जानकारी होगी या जितना अधिक अनुभव होगा, उतना ही सही तरीके से हम उस कार्य की सफलता या विफलता का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इस प्रकार किसी कंपनी या व्यक्ति के किसी प्रोजेक्ट या कार्य में सफलता का अनुमान लगाने के लिए एक तकनीक का इस्तेमाल होता है, जिसे हम स्वॉट एनालिसिस या स्वॉट विश्लेषण कहते हैं, जिसमें से जो एस डब्ल्यू ओ टी यानी स्वॉट अंग्रेज़ी के चार शब्दों से बना है, जिसका, जिसमें से एस का मतलब है स्ट्रेंथ, डब्ल्यू का मतलब है वीकनेस, ओ का मतलब है अपॉर्चुनिटीज़ और टी का मतलब है थ्रेट्स यानी खतरे। तो स्वॉट विश्लेषण एक प्रकल्प या एक व्यावसायिक उद्यम में शामिल शक्तियाँ, कमजोरियाँ, अवसरों और खतरों के मूल्यांकन के लिए इस्तेमाल किया जाता है और सामरिक योजना का एक क्रम है। इसमें कार्यक्रम या परियोजना का लक्ष्य उल्लेखित करना और आंतरिक और बाह्य कारक जो इसमें शामिल होते हैं उस लक्ष्य को प्राप्त करने के अनुकूल या प्रतिकूल है उनकी पहचान करना शामिल होता है। इस तकनीक का श्रेय अल्बर्ट हम्फ्री को जाता है, जिन्होंने प्रभावशाली 500 कंपनियों से डेटा प्रयोग करके 1960 और 1970 के दशक में स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय के एक सम्मेलन में इसका नेतृत्व किया था। स्वॉट एनालिसिस पहले एक वांछित उद्देश्य को परिभाषित करने के साथ साथ प्रारंभ होना चाहिए। स्वॉट एनालिसिस एक रणनीतिक योजना मॉडल में भी शामिल किया जा सकता है, जिसमें से शक्तियाँ मतलब है कि व्यक्ति या कार्यक्रम के गुण या विशेषताएँ जो लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उपयोगी होते हैं। कमजोरियों के अंतर्गत आते हैं व्यक्ति या कार्यक्रम के गुण या विशेषताएँ जो लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए हानिकारक होते हैं। अवसर के अंतर्गत बाहरी शक्तियाँ या स्थितियाँ जो लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए उपयोगी होते हैं और खतरे यानी आकांक्षा के अंतर्गत आते हैं कि बाहरी परिस्थितियाँ जो उद्देश्य को नुकसान पहुँचा सकती हैं। स्वॉट एनालिसिस सॉट की पहचान करना ज़रूरी है क्योंकि चयनित उद्देश्य की प्राप्ति की योजना की प्रक्रिया में उत्तरगामी कदम सॉट से ही पता किए जा सकते हैं। इसमें से कुछ आंतरिक और कुछ बाह्य कारक होते हैं। किसी भी सॉट एनालिसिस का उद्देश्य मूल आंतरिक और बाह्य कारकों की पहचान करना होता है, जो लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए महत्वपूर्ण है। सॉट एनालिसिस समूह सूचना को टुकड़े की दो प्रमुख श्रेणियों में डालते हैं, जैसे सबसे पहले है आंतरिक कारक। ये शक्ति और कमजोरियाँ जो एक संगठन के लिए आंतरिक होती हैं, बाह्य में आते हैं संगठन के लिए बाहरी वातावरण द्वारा प्रस्तुत अवसर और खतरे। तो सामुदायिक संगठन में स्वॉट एनालिसिस कैसे होता है? स्वॉट एनालिसिस समुदाय के कार्य में संगठनों, समुदाय और व्यापक समाज के भीतर सकारात्मक और नकारात्मक कारकों की पहचान करने के लिए एक उपकरण के रूप में प्रयोग किया जाता है, जो सामाजिक सेवाओं और सामाजिक परिवर्तन प्रयासों के सफल कार्यान्वयन को बढ़ावा देते हैं या इसे रोकते हैं। इसका उपयोग प्रारंभिक संसाधन के रूप में भी किया जाता है। गैर लाभकारी या सामुदायिक संगठन द्वारा प्रदत्त समुदाय में ताकत, कमजोरियाँ, अवसरों और खतरों का आकलन किया जाता है। कार्यक्रम आयोजन के लिए लक्ष्यों और उद्देश्यों को विकसित करने या संगठनात्मक रणनीति को लागू करने से पहले इस आयोजन को उपकरण का उपयोग समुदाय श्रमिकों या समुदाय के सदस्यों के सहयोग से किया जाता है। सॉट एनालिसिस सामाजिक परिवर्तन प्रक्रिया की योजना का एक हिस्सा है और यदि स्वयं ही उपयोग किया जाता है तो रणनीति योजना प्रदान नहीं करेगा। एक सॉट एनालिसिस पूरा होने के बाद एक सामाजिक परिवर्तन संगठन एक रणनीति की योजना विकसित करने से पहले विचार बदलने के लिए अनुशंसाओं की एक श्रृंखला में सॉट की सूची को बदल सकता है। जैसे ताकत और कमजोरियाँ जो एक संगठन के भीतर कुछ आंतरिक कारक होते हैं, जिसके अंतर्गत आते हैं मानव संसाधन, जिसमें कर्मचारी होते हैं, स्वयंसेवक, बोर्ड के सदस्य, लक्षित आबादी। फिर भौतिक संसाधन होता है जिसमें आता है आपका भवन, उपकरण और स्थान। वित्तीय के अंतर्गत आते हैं अनुदान, वित्त पोषण एजेंसियाँ और आय के अन्य स्रोत। और गतिविधियाँ और प्रक्रिया के अंतर्गत आते हैं आपके द्वारा चलाए जाने वाले प्रोग्राम, आपके द्वारा नियोजित सिस्टम। और इसके अंतर्गत एक महत्वपूर्ण फैक्टर है जिसमें आता है पिछले अनुभव, जिसमें सीखने और सफलता के लिए ब्लॉग बनाना, समुदाय में आपकी प्रतिष्ठा क्या है। अवसर और खतरे के अंतर्गत जो समुदाय या सामाजिक ताक, ताकतों से उत्पन्न बाहरी कारक होते हैं, इसके अंतर्गत आते हैं आपके क्षेत्र या संस्कृति में भविष्य के क्या रुझान है, अर्थव्यवस्था, फंडिंग स्रोत, जनसंख्याकी और भौतिक माहौल क्या है, विधान क्या है, स्थानीय राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय घटनाएँ क्या हैं। हालाँकि सॉट एनालिसिस मूल रूप से व्यापार और उद्योगों के लिए एक संगठनात्मक विधि के रूप में डिज़ाइन किया गया था, लेकिन इसे आंतरिक और बाहरी विपक्ष से निपटने के लिए, बाहरी और आंतरिक समर्थन की पहचान करने के लिए विभिन्न समुदाय कार्य में एक उपकरण के रूप में दोहराया गया है।
तो स्वॉट एनालिसिस समुदाय में कार्य संगठनों, समुदाय और व्यापक समाज के भीतर सकारात्मक और नकारात्मक कारकों की पहचान करने के लिए एक उपकरण के रूप में प्रयोग किया जाता है। स्वॉट एनालिसिस सामाजिक परिवर्तन की प्रक्रिया की योजना का एक हिस्सा होते हैं और यदि स्वयं का ही उपयोग किया जाता है तो यह एक रणनीति योजना प्रदान नहीं करता है। तो अगला सवाल आता है कि स्वॉट एनालिसिस का उपयोग कब करें? इसका उपयोग किया जाता है जानकारी व्यवस्थित करने के लिए, बाधाओं में अंतर्दृष्टि प्रदान करने के लिए जो सामाजिक परिवर्तन प्रक्रियाओं में शामिल होने के दौरान उपस्थित हो सकते हैं और इन बाधाओं का सामना करने के लिए उपलब्ध शक्तियों की पहचान कर सकते हैं। समस्याओं के नए समाधान पता करने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा प्रणालियों, समुदाय और संगठनों के प्रभावशाली संचालन के लिए योजना को संशोधित करना, एक बुद्धिशीलता और रिकॉर्डिंग के डिवाइस के रूप में, संचार के माध्यम के रूप में, नेताओं या प्रमुख समर्थकों की प्रस्तुति में उपयोग किए जाने वाली विश्वसनीयता को बढ़ाने के लिए भी इसका उपयोग किया जाता है। स्वॉट एनालिसिस के बहुत सारे लाभ हैं, जैसे विश्लेषण रणनीति तैयार करने और चयन करने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ये एक मजबूत उपकरण है, लेकिन इसमें एक महान व्यक्ति पर तत्व शामिल होता है। गाइड के रूप में उपयोग किए जाने पर यह सबसे अच्छा तरीका होता है, न कि एक नुस्खे के रूप में। सफल व्यवसाय अपनी ताकत पर निर्माण करते हैं, अपनी कमज़ोरियों को सही करते हैं और आंतरिक कमज़ोरियों और बाहरी खतरों से रक्षा करते हैं। स्वॉट एनालिसिस की कुछ सीमाएँ होती हैं। स्वॉट विश्लेषण इन चार पहलुओं के महत्व पर जोर देता है, लेकिन यह नहीं बताता है कि एक संगठन अपने लिए इन पहलुओं की पहचान कैसे कर सकता है। स्वॉट एनालिसिस की कुछ सीमाएँ होती हैं जो प्रबंधन के नियंत्रण में नहीं होती है, जिनमें शामिल होता है मूल्य वृद्धि, कच्चा माल, सरकारी कानून, आर्थिक माहौल, आयात प्रतिबंध क्या हैं, अनुसंधान क्या हो रहे हैं, विकास की सुविधाएँ क्या हैं और कुशल व अकुशल श्रम की कमी आदि। तो शिक्षार्थियों, आपने इस इकाई में कार्यक्रम नियोजन के साथ साथ स्वॉट एनालिसिस को भी समझा। यदि किसी कार्यक्रम को बिना नियोजन किए बिना ही चलाया जाता है तो उसके सफल होने की संभावनाएँ कम हो जाती हैं, क्योंकि नियोजन ही कार्य की दिशा व उद्देश्य का ज्ञान कराता है। किसी भी काम को करने के पश्चात यदि वांछित सफलता नहीं मिलती तो हमारी मेहनत, संसाधन और समय बर्बाद होते हैं। इसलिए किसी भी काम को करने से पहले उसमें हमारी सफलता या असफलता की क्या संभावना है जान लेना बहुत आवश्यक होता है। किसी भी कार्य में सफलता प्राप्त करने के लिए उस कार्य के बारे में हमारी जितनी अधिक जानकारी होगी या जितना अधिक अनुभव होगा, उतना ही सही तरीके से हम उस कार्य की सफलता या विफलता का अंदाज़ा लगा सकते हैं। धन्यवाद।